स्वागत है दोस्तों आपका अपना YouTube channel civil knowledge में। दोस्तों अगर अभी तक आपने अपना YouTube channel civil knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, उसका बेल आइकन दबाइए ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए ताकि ये नॉलेज आपके दोस्तों तक भी पहुंच सके। तो आज का अपना टॉपिक है BBS of circular stirrups. इसमें हम सीखेंगे circular stirrups का cutting langth निकालना। कहते हैं कि उसके कट circular stirrups का cutting langth निकालने के लिए किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों हमें दिया गया है सर्कुलर कॉलम की डाया, तो ये 400 एम एम दिया गया है, इसका हमें ज़रूरत होगा। और इस stirrups की हमें डाया दिया गया है एट एम एम, इसकी ज़रूरत होगा। और ये टू लेग stirrups है यहाँ दिखाया गया है, जो तीन जो 130 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे इसे प्लेस किया जाएगा। और दोस्तों इसमें जो क्लियर कवर दिया गया है वो 40 एम एम दिया गया है और इसमें टू हुक 90 डिग्री पे प्रयोग किया गया है, क्योंकि circular stirrups में अधिकतर जो हुक्स होते हैं ये वो 90 डिग्री पे ही यूज किया जाता है। दोस्तों I S code 2502 से उन्नीस में ये दिया गया है कि circular stirrups में जो हुक का एंगल होता है वो 90 डिग्री पे ही हम बैंड करते हैं, इसलिए हम इसका एंगल 90 डिग्री ही लिए हैं। तो ये मेरा फर्स्ट स्टेप्स है जहां हमने रेडियस निकाला है। इसमें रेडियस के लिए सूत्र है D by two minus cover minus half dia of stirrups. दोस्तों ये कैसे लिखा गया है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ये 400 बाई टू, जिससे हम जहाँ से यहाँ तक आधे पे आ गए। और दोस्तों इस सेंटर तक जाने के लिए हमें माइनस चालीस एम एम इसका जो एक कवर है ये डिडक्ट किया जाएगा और माइनस चार एम एम इस डाया की stirrups जो आठ एम एम की है उसको सेंटर तक जाने के लिए हम इसमें चार एम एम इसकी stirrups जो आठ एम एम की stirrups है उसमें आधे घटा लेंगे तो सेंटर तक चले जाएंगे, इसलिए हमने इसको चार एम एम लिया है। तो इसको मैंने पहले से कैलकुलेट करके रखा है जो एक सौ छप्पन एम एम आया है। मैं फिर एक बार कैलकुलेट करके आपको दिखा देता हूँ। जो दोस्तों इसका पैरामीटर है 400, तो 400 बाई टू और इसके बाद हम ले लेते हैं minus forty M M cover और minus four M M stirrups of dia, जो आ जाता है एक सौ छप्पन एम एम। ये हमारा सेकंड स्टेप है जहां हम इसका cutting langth निकालना सीखेंगे। जो cutting langth के लिए फॉर्मूला है two pi R plus hook length. इसका हुक जो है यहाँ पे दोस्तों वो 90 डिग्री पे बैंड है, इसलिए 90 डिग्री के बैंड के लिए हम टेन डी लेते हैं दोस्तों। और तो इसको सूत्र में, इस सूत्र के फॉर्म में इसको हम लोग रखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे टू और पाई का वैल्यू है आपका तीन दशमलव एक चार और आर की वैल्यू दोस्तों हम लोग यहाँ ऊपर यहाँ निकाले हैं जो एक सौ छप्पन एम एम जो हमने यहाँ पुट किया। और हुक लेंथ दोस्तों, हुक लेंथ यहाँ हमने रखा टू, टू क्यों रखा क्योंकि यहाँ पे हमने दो हुक है इसलिए दो रखा। मल्टीप्लाई बाई टेन।
और मल्टीप्लाइड बाई एट क्यों रखा दोस्तों, क्योंकि डी डाया बार जो यहाँ पर स्ट्रिप्स की डाया है एट एम एम, इसलिए हमने इसको एट रखा दोस्तों। तो आ रहा है आपका one one three nine point six eight M M. दोस्तों हम इसको कैलकुलेट करके भी यहाँ पे रखे हैं, फिर भी आपको दिखा देते हैं दोस्तों। यहाँ पे तो हम इसको कैलकुलेट करते हैं, तो यहाँ टू और पाई का वैल्यू है आपका तीन दशमलव एक चार और दोस्तों मल्टीप्लाइड बाई आर की वैल्यू है एक सौ छप्पन और प्लस आपका है हुक, जो हुक है आपका टू, क्योंकि दो हुक है, मल्टीप्लाइड बाई टेन और मल्टीप्लाइड बाई डी डाया आप बार, जो आपका दोस्तों आता है वही value one one three nine point six eight M M.